Hello most welcome dogs TRN family, आप सभी डॉग्स लवर का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल dogs trn में। और आज का टॉपिक है ये है टफ़ी। आप इसकी मेरे चैनल पर काफ़ी वीडियो देख चुके होंगे और मैं इसको कम से कम 6 या 7 मंथ से होम विजिट की ट्रेनिंग दे रहा था। अचानक से ये बाइट करने लग गया। रीज़न क्या है, क्या प्रॉब्लम थी, तो मैं सब बताऊंगा। ये गाड़ी है और इसमें टफ़ी बैठा हुआ है और मैं इसको ट्रेनिंग सेंटर बुलंदशहर में ले जा रहा हूँ। तो मैंने देखा कि रास्ते में थोड़ा सा ये पीला पीला टॉयलेट कर रहा था, मुंह से बिल्कुल बोल नहीं रहा था और जो भी इसकी बॉडी लैंग्वेज है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुकी थी। पहले बहुत एक्टिव रहता था, मोटा था और फिर धीरे धीरे कमज़ोर होने लग गया। आंखों में कि मतलब थोड़ा सा कीचड़ जो आ जाता है वो थोड़ी कंडीशन हो गई थी और अपने नाम को भी फॉलो नहीं कर रहा था। मैं तो खाना भी छोड़ दिया था, इसने खाना भी नहीं खा रहा था। तो अचानक से मन्नू भैया की कॉल आई और मैं थोड़ी सी क्लास की छुट्टी चल रही थी, तो अचानक मेरे आने के मैं जब क्लास नहीं दे रहा था उस टाइम पर उनकी कॉल आई और ये बोलने लग गए, भैया मन्नू भैया जो आप स्क्रीन पर देख चुके हैं वो टफ़ी के ऑनर हैं। और उन्होंने बताया कि खाना भी नहीं खा रहा है, सबको काट रहा है, बाइट कर रहा है, गुस्सा आ रहा है, एग्रेसिव हो रहा है, क्या प्रॉब्लम है, आप सेंटर पे ले जाओ इसे। तो मैं सेंटर पे लेकर आया तो यहाँ पर ये 3-4 दिन से कुछ नहीं खा रहा था और मुझे लगा कि कहीं इसके ये कहीं डेथ ना हो जाए और मैं बहुत ज़्यादा प्यार भी करता हूँ टफ़ी को। तो फिर मैंने दिल्ली से इनवाइट किए डॉक्टर चंदन, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। इन्होंने चेक करके बताया कि इसको टिक फीवर है और उसकी प्लेट भी कम हो गई है। तो आप उन्होंने मेरे को ट्रीटमेंट बताया। ट्रीटमेंट बताने के बाद में मैंने 3-4 दिन तक ट्रीटमेंट किया और यहाँ इंजेक्शन भी नहीं लगाने दे रहा था मुझे, और मुझे भी बाइट करने की 1-2 बार कोशिश की और मेरे जो भी सेंटर में हैं पर्सन उनको भी गुस्सा दिखा रहा था। तो मैंने कहा चलो ठीक है, पहले इसको ठीक करते हैं और उसके बाद में फिर इसका ट्रेनिंग देते हैं, ट्रेनिंग सेशन में समझते हैं, क्योंकि अभी तो ये बिल्कुल समझ नहीं रहा था और बिल्कुल ही उदास हो रहा, चेहरा बिल्कुल मतलब इसका कमज़ोर, बहुत वीकनेस हो गई थी, बहुत कमज़ोर हो गया था ये। तो उस टाइम पे जब उन्होंने ट्रीटमेंट किया तो 3 दिन के बाद में ये खाना पीना शुरू कर दिया। उन्होंने खाने की डाइट बताई मुझे कि नॉन वेज नहीं देना है, और मैंने टफ़ी के ऑनर को ही बताया था कि हाँ आप इसको नॉन वेज ना दें लाइफ टाइम तक तो ठीक रहेगा, क्योंकि वैसे भी ये एग्रेसिव ब्रीड है और इसका नेचर भी, अगर नॉर्मल डॉग भी Rottweiler होता है तो उसका नेचर भी बाइटिंग वाला या एग्रेसिव वाला हो जाता है, क्योंकि थोड़ा सा Rottweiler एटीट्यूड पर्सन ब्रीड होती है, तो <clears throat> attitude वाला डॉग होता है और ज़्यादा मतलब अपनी चीज़ों को मनवाने की ज़्यादा कोशिश करता है ऑनर से।
तो इसमें यहाँ पर मैंने इसकी डाइट दी दो, मतलब मैंने इसमें पानी में दूध मिला के दिया, सोयाबीन मैंने नाश्ते में दिया, 8 रोटी या 9 रोटी अब आराम से खाता है। पहले बहुत डल हो गया था। और इसकी पुरानी एक वीडियो भी है मेरे पास में जिसमें काफ़ी एक्टिव था, माइंड कैचिंग बहुत अच्छी थी इसकी, ट्रेंड भी बहुत काफ़ी अच्छा हो रहा था। अचानक से ये हुआ टाइफाइड की वजह से, टाइफाइड की वजह से या आप नॉन वेज खिलाते हैं या फिर आप ग्रो मतलब मॉर्निंग इवनिंग वॉक नहीं कराते हैं। मॉर्निंग इवनिंग वॉक कम से कम 1.5 या 2 किलोमीटर की होनी चाहिए। मतलब आधी किलोमीटर आप जाते हैं कम से कम, नहीं तो 1 किलोमीटर जाना और 1 किलोमीटर आना, पूरे दिन में 2 किलोमीटर की दौड़ होनी चाहिए, क्योंकि वो एक्सरसाइज करते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, जब भी उनका खाना डाइजेस्ट हो पाता है। डाइजेस्ट नहीं होगा, बैठे बैठे चिड़चिड़ापन आ जाता है, माइंड फ्रेश नहीं हो पाता है, एनॉन पर्सन से भी चिड़चिड़ा हो जाता है, इसलिए वो अजनबी लोगों पे बाइट करता है। अब आप मतलब टफ़ी के पास में हैं, उसको खाना दे रहे हैं तो प्यार कर रहे हैं तो वो बाइट नहीं करेगा, लेकिन एनॉन पर्सन से बाइट करने लग जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये हैं, यहाँ पर इसको मतलब बात करने की कोशिश कर रहे हैं तो अचानक बात करते करते ही एग्रेसिव हो जाता था। ये मेरे ऊपर भी हुआ था, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस टाइम पर ये टिक फीवर की बीमारी इसकी ठीक हो चुकी है। 5-6 दिन लगे थे इसको टिक फीवर की भी प्रॉब्लम होने में, तो वहाँ पर 5-6 दिन में ये ठीक हो गया था। धीरे धीरे करके मैं इसको रनिंग भी कराता था। और ये है पुरानी वीडियो क्लिप जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत एक्टिव था, काफ़ी बातें फॉलो कर रहा था मेरी, तो आप सुन सकते हैं।
अच्छा बच्चा, बहुत अच्छा बच्चा है। हाँ अभी ले चलेंगे, घुमाने ले चलेंगे। हैं घूमने जाएगा बाहर, बाहर घूमने जाएगा। हाँ कैसे घूमेगा? ऐसे घूमेगा। कैसे घूमेगा? कैसे घूमता है बाहर? आशे आशे। चलो अभी चलेंगे, पहले बैठ जाओ, बैठ जाओ। गुड बॉय, अच्छा बच्चा है टफी, बहुत अच्छा है, कहना मानता है, है ना। मन्नू भैया का भी मानता है, मेरा ही मानता है। और इसको टफी को बोलोगे चोर आएगा तो क्या करेगा? देखो चोर के नाम से तो बहुत नफरत है इसको, है ना टफी? चोर को तो फाड़ देगा तू। हाँ, फाड़ दूंगा मैं। चलो आप चुप बैठ जाओ, चुप बैठो चुपचाप। Good boy. No.
Friends, आपने देख लिया पहली वीडियो और ये है अभी फ़िलहाल 2 दिन पुरानी वीडियो। यहाँ पर बिल्कुल एक्टिव हो चुका है और बिल्कुल फिट हो चुका है। माइंड डेवलपमेंट हो रहा है, धीरे धीरे इसका दिमाग खुल रहा है, पहचान रहा है अपने आप को, अपने नाम को भी पहचानता है और थोड़ी सी ट्रेनिंग फॉलो भी कर रहा है। लेकिन अभी बाइटिंग का, एग्रेसिव की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए बनाता हूँ इसी के मैटर पर। जब तक के लिए thanks for watching.
आजा, अमिताभ बच्चन का प्रोग्राम आ रहा है, कौन बनेगा करोड़पति। टफी देख ले, आजा टीवी देख ले, कौन कौन आएगा करोड़पति आ रहा है, देख ले
टीवी पे निकाल गई है सीधी।
जल्दी देखो, टीवी देखो, फिर निकल जाएगा प्रोग्राम। हाँ देख, अब प्यार से बोला तो बिल्कुल ही अंदर आ गए भाई साहब। हाँ यहाँ बैठ के देख लो, बैठ के देख लो आप टीवी।
क्यों बच्चों?
Okay, खुश है ना आप लोग? We are friends now.